आप सबको जानकर हैरानी होगी कि कब्ज, पाइल्स, एनल फिशर, सिर दर्द, माइग्रेन, चमड़े का रोग, स्किन डिसीज यानी कि सोराइसिस, ये सब बीमारियाँ सिर्फ एक ही कारण से होती हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना तो आपको समझ में आएगा स्टेप बाय स्टेप कैसे ये बीमारियाँ होती चली जाती हैं। आज मैं इन सभी बीमारियों का कारण, लक्षण और ट्रीटमेंट सभी बताने वाला हूँ। दोस्तों, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। दोस्तों, अब इसके कारण की अगर बात करें तो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो हमारा लाइफ स्टाइल, खान पान और पानी कम पीने की वजह से हमारे शरीर में ये बीमारी आती है, जिसमें हमारा ब्लड एसिडिक हो जाता है, यानी कि हमारे ब्लड के अंदर एसिड की मात्रा बढ़ जाती है। इसमें होता क्या है कि जो हमारी चमड़ी है उसके जो मसल्स हैं वो बिल्कुल लूज पड़ जाते हैं। ठीक है, इसका जो लक्षण है वो आप जान लीजिए। इसका लक्षण ये है कि कब्ज, यानी कि टॉयलेट करते समय आपको जोर लगाना पड़ता है, फिर टॉयलेट पास होता है। दोस्तों, ऊपर मैंने जितनी बीमारियां आपको बताई ये सब हमारे शरीर में एसिड बढ़ने की वजह से आती है। दूसरा जो लक्षण है वो दिखाई देता है कि हाथों और पैरों की जो मसल्स है वो बिल्कुल लूज हो जाती हैं। आप महसूस करेंगे, या हाथों की चमड़ी को दबाओ या पैरों की चमड़ी को दबाओ तो आपको पहले आपका लगता था कि थोड़ा सा टाइट है, मसल्स मजबूत है, लेकिन अब अपनी ही चमड़ी को आप दबाएंगे तो ऐसा लगेगा कि शरीर थुलथुला हो गया है, बिल्कुल नरम हो गया है। तो ऐसा लक्षण अगर दिखाई दे तो समझ जाना कि ब्लड में एसिड बढ़ गया है। अब इसका इलाज करवाना जरूरी हो गया है। अगर इलाज करवाने में देरी करेंगे तो सिर दर्द, पाइल्स, कब्ज, चर्म रोग, वेरिकोवेंस, ये सारी बीमारियां आ जाएंगी। ठीक है, अब आप दवाई खाना शुरू करोगे, जो कि अंग्रेजी दवा से इसका कोई इलाज अभी तक संभव नहीं हुआ है। दोस्तों, उल्टा इसका साइड इफेक्ट होने लग जाता है। अब बात करते हैं इसके इलाज के बारे में। दोस्तों, इसका ट्रीटमेंट सिर्फ न्यूरोथेरेपी में संभव है। मैं इसकी ज़्यादा बड़ाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब आप इस थेरेपी को समझ जाओगे तो आप भी इसके गुण जरूर गाने लगोगे, क्योंकि ये बीमारी ठीक करने के लिए न्यूरोथेरेपी बेस्ट क्यों है वो मैं अब आपको बताता हूँ। दोस्तों, हमारी बॉडी एल्कलाइन और एसिड के बैलेंस से चलती है। ठीक है, यानी कि एक साइड हमारा क्षार होता है, एक साइड अम्ल होता है। ये दो अगर इम्बैलेंस हो गए, एक में से कोई ज़्यादा हो गया तो बीमारियां आती हैं। लेकिन ये जो बीमारियां आपको मैंने बताई ये हमारे शरीर में एसिड बढ़ जाने की वजह से होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया गलत खान पान और लाइफ स्टाइल, हमारे बॉडी में पानी की कमी से ये एसिड बढ़ती है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें पानी पीना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान हमें रखना चाहिए, क्योंकि पानी जो है एल्कलाइन है, उसका जो पीएच है सेवन होता है, तो हमारे एसिड और एल्कलाइन को बैलेंस करने में पानी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। दोस्तों Neurotherapy इसको एसिड ट्रीटमेंट का फॉर्मूला देकर आपके शरीर में एसिड और एल्कलाइन को बैलेंस कर देती है, तो यह बीमारी ठीक होने के साथ दोबारा होने का भी खतरा कम हो जाता है, बिल्कुल मतलब खत्म हो जाता है, क्योंकि जब हम एसिड और एल्कलाइन को बैलेंस कर देंगे और साथ ही साथ आपको जो डाइट फॉलो करना पड़ेगा नेक्स्ट छः मंथ के लिए, फिर आपकी जो बॉडी है एल्कलाइन और एसिड के बैलेंस में सेट हो जाएगी, फिर आपको ये बीमारी ज़िंदगी में कभी नहीं आ सकती है। इस बात का ध्यान रखिए और अपना जो ट्रीटमेंट है ये आप Neurotherapy में करवाइए। आप हमारा सेंटर है, यहाँ पर आके अपना ट्रीटमेंट आप ले सकते हैं। अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है आपको, तो कई सालों से आप दवाइयाँ खा रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहे हैं, तो एक बार ज़रूर आप Neurotherapy में दिखा लीजिए। दोस्तों मेरा जो नंबर है ये कमेंट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दिया है, आप प्लीज़ चेक कर लें और आप दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से बचें और Neurotherapy को अपनाएं। धन्यवाद।